Hello students, yes this is Ankit Singh Pal and welcome to Magnet Brains Hindi medium, जहां पर आपको मिलता है class six to class twelfth free education, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। Students, Magnet Brains Hindi medium and English medium provide कराता है आपको सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board and Bihar board, वो भी बिल्कुल फ्री में। स्टूडेंट्स, आप लोग जा सकते हैं ई नोट्स एंड ई बुक्स के साथ भी, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। यहां पर हम लोग पढ़ते हैं फुली ऑर्गेनाइज्ड वे में विथ डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class 12th। Sir class 12th start करने वाले हैं? जी हाँ, class 12th स्टार्ट करने वाले हैं। class 12th का आज पहला लेक्चर है और आज हम लोग पढ़ेंगे class 12th के बारे में कि सर इस पहले लेक्चर में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। आज हम लोग पढ़ेंगे भूमिका क्या होती है, वैद्युत आवेश क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला चैप्टर है स्टूडेंट हमारा वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र। वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र, इसमें हम लोग पढ़ेंगे भूमिका। आखिरकार ये जो चैप्टर है हमारा किस शाखा के अंतर्गत आता है, कौन-कौन सी शाखाएं होती हैं, ये सब हम लोग भूमिका के अंदर पढ़ेंगे। बाद में हम लोग देखेंगे कि एक्चुअल में ये जो चैप्टर है वो किस पर डिपेंड है, वो डिपेंड है वैद्युत आवेश पर। तो वैद्युत आवेश को तो जानना बहुत जरूरी है। आइए तो शुरुआत करते हैं अपने प्यारे से सेशन की। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें और उनको बता दें कि magnet brains हिंदी पर क्या चालू हो चुका है, class 12th स्टार्ट हो चुका है और वो भी पहला चैप्टर। तो जल्दी से लाइक और शेयर कर दें, दबा के शेयर लाइक और शेयर करें। तो पढ़ते हैं बेटा अपना पहला लेक्चर, पहली स्लाइड। हम लोग जानते हैं कि Physics की, भौतिकी की बहुत सारी शाखाएं होती हैं, बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, लेकिन आज सिर्फ और सिर्फ हम लोग डिस्कस करेंगे कुल दो शाखाएं, दो ब्रांचेस। सर कौन-कौन सी दो शाखाएं जो आपको दिख रही हैं? पहली ब्रांच है स्थिर वैद्युतिकी, इलेक्ट्रोस्टैटिक, और दूसरी है गति वैद्युतिकी, that is electrodynamic. Sir electrostatic क्या होता है, इलेक्ट्रोडायनेमिक क्या होता है, स्थिर वैद्युतिकी क्या होता है और गति वैद्युतिकी क्या होता है, आइए जानते हैं एक एक करके। सबसे पहले पढ़ते हैं जिसमें आवेश के स्थिर प्रभाव या अभिलक्षणों का अध्ययन करते हैं। आवेश के स्थिर प्रभाव, स्थिर का मतलब तो रुका हुआ होता है जहां तक जानते हैं, जी हां। तो ऐसी, ऐसी Physics, ऐसी Physics की शाखा जिस Physics की शाखा में हम लोग रुके हुए आवेश के ऊपर दुनिया भर की Physics अगर उमड़ दें, दुनिया भर की Physics अगर पढ़ें सिर्फ और सिर्फ उस रुके हुए आवेश पर, तो स्टूडेंट्स Physics की, भौतिकी की वो ब्रांच, भौतिकी की वो शाखा किसके अंतर्गत आएगी? वो आएगी हमारी इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंतर्गत आएगी। किसके अंतर्गत आएगी? इलेक्ट्रोस्टैटिक के। सर दोबारा, थोड़ा दोबारा समझाइए। स्टूडेंट मान लेते हैं कि कोई क्यू हमारा आवेश है, क्यों क्या है हमारा कोई आवेश है और ये आवेश बिल्कुल रुका हुआ है, ऐसा नहीं कि ये आवेश चल रहा है, ये आवेश रुका हुआ है। और अगर हम इस रुके हुए आवेश पर, इस रुके हुए आवेश पर दुनिया भर की सारी भौतिकी अगर अप्लाई कर दें, इस रुके हुए आवेश पर अगर दुनिया भर की सारी भौतिकी, सारी physics, physics के जितने लॉज हैं, उसके गुण हैं, अभिलक्षण हैं, ये सारी चीज अगर अप्लाई कर दें, इसका अगर अध्ययन करें इस रुके हुए आवेश पर, तो बेटा Physics की वो ब्रांच क्या कहलाती है? वो ब्रांच कहलाती है स्तर वैद्युतिकी। क्या कहलाती है? स्तर वैद्युतिकी। तो स्तर वैद्युतिकी क्या है? जिसमें आवेश के स्तर प्रभाव या अभिलक्षणों का अध्ययन करते हैं। रुके हुए आवेश के रुके, मान लेते हैं यहां पर आवेश है, यहां पर आवेश के रुके हुए प्रभाव का या फिर अभिलक्षणों का अध्ययन करते हैं। Physics की वही शाखा किसके अंतर्गत आती है? वो आती है स्तर वैद्युतिकी, that is electrostatic के अंतर्गत आती है। यहां पर ऐसा नहीं होता कि आवेश चल रहा है, आवेश चल रहा है। इसी शाखा के अंतर्गत ट्वेल्थ क्लास के नॉर्मली हमारे दो चैप्टर आते हैं। सर कौन कौन से चैप्टर? एक तो ये पहला चैप्टर और एक दूसरा चैप्टर। तीसरे चैप्टर में वैद्युत धारा में आवेश हमारा चलने लगता है, लेकिन इन दोनों चैप्टर में आवेश रुका हुआ होता है। तो ये किसके अंतर्गत आता है? ये आता है इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंतर्गत। अभी आप जब आगे पढ़ेंगे तब आपको पते, पता चलेगा कि जब वो दूसरा चैप्टर होगा कि आवेश एक जगह से दूसरी जगह लाया जा रहा है। धारिता में पढ़ेंगे आवेश आ रहा है, ऐसा नहीं है आवेश आपको लगेगा कि लाया जा रहा है, चल रहा है, लेकिन ना, आवेश को किसी के द्वारा लाया जा रहा है। आवेश कहेगा मैं खुद ब खुद नहीं जाऊंगा, मुझे अगर ले जाना है एक जगह से दूसरी जगह तो आओ और मुझे उठाओ और लेकर चलो एक जगह से दूसरी जगह। तो आवेश खुद ब खुद नहीं चलेगा जिसमें आवेश रुका हुआ हो। अगर इसको देखो, इसको पोस्टमार्टम करो जरा इलेक्ट्रोस्टैटिक वर्ड को, आपको कभी भी याद नहीं करना पड़ेगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रो का मतलब होता है आवेश, इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है? आवेश, चार्ज, ठीक है, जिसको हम लोग क्यू बोलते हैं। और स्टैटिक का मतलब ये नहीं होता कि अरे स्टैटिक है, ये चीज बहुत स्टैटिक, स्टैटिक का मतलब होता है रुका हुआ। स्टैटिक का मतलब क्या होता है? रुका हुआ। जब भी कभी आवेश रुका हुआ हो तो Physics की वो शाखा किसके अंतर्गत आएगी? वो आएगी इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंतर्गत, that is स्तर वैद्युतिकी के अंतर्गत। समझ में आया? अरे सर समझ में आ गया। चलो अब सर अगर ये भी समझ में आ गया तो ये भी बता दो गति वैद्युतिकी क्या होता है। आइए पढ़ते हैं गति वैद्युतिकी क्या होता है। जिसमें आवेश के गतिशील प्रभाव या अभिलक्षणों का अध्ययन करते हैं वो इलेक्ट्रोडायनेमिक के अंतर्गत आता है या फिर उसको इलेक्ट्रोडायनेमिक कहते हैं। सर गतिशील का मतलब क्या होता? आओ अब यहां पर आवेश रुका हुआ नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा कि ऐसे करके रुका हुआ खड़ा है, ना ना ना, अब आवेश यहां पर चल रहा होगा। क्या कोई इसको ले जा रहा होगा, ऐसे उठा के ले जा रहा होगा? ना, ये खुद ब खुद मूव हो रहा होगा। जहां पर आवेश चलता है, मोशन में होता है, तो Physics और चलते हुए आवेश पर हम लोग दुनिया भर की Physics अगर अप्लाई कर दें तो Physics की वो ब्रांच किसके अंतर्गत आती है, Physics की वो शाखा किसके अंतर्गत आती है, वो आती है गति वैद्युतिकी के अंतर्गत आती है, इलेक्ट्रोडायनेमिक के अंतर्गत आती है। तो देखिए वही लिखा है जिसमें आवेश के गतिशील प्रभाव, गतिशील प्रभाव का मतलब है डायनेमिक, गतिशील प्रभाव का मतलब क्या है, डायनामिक। ऐसी चीज जो कैसी है, मोशन में है, गति में है। कैसी है, ऐसी चीज जो मोशन में है। तो जब भी कभी आपको आवेश चलता हुआ दिखाई दे, कैसा दिखाई दे, चलता हुआ दिखाई दे, आवेश का मतलब इलेक्ट्रॉन, सर अरे अभी वो चीज बाद में पढ़ेंगे। जब भी कभी आवेश आपको चलता हुआ दिखाई दे तो आप समझ जाना कि ये हम लोग कौन सी ब्रांच में है, कौन सी शाखा में है। अरे सर आवेश तो यहां पर चल रहा है, अगर आवेश यहां पर चल रहा है तो कहना कि हम लोग इलेक्ट्रोडायनेमिक में हैं। किस में है, इलेक्ट्रोडायनेमिक में। और इलेक्ट्रोडायनेमिक हम कहां से पढ़ेंगे, हम लोग तीसरे चैप्टर से पढ़ेंगे, विद्युत धारा से पढ़ेंगे, जहां पर आवेश चलता है। आवेश क्या होता है, चलता है। तो चलते हुए आवेश के प्रभाव या फिर अभिलक्षणों के बारे में अध्ययन करते हैं बेटा, तो वो उसको क्या कहते हैं, हम लोग उस ब्रांच को कहते हैं इलेक्ट्रोडायनेमिक या फिर गति वैद्युतिकी। समझ में आया? यहां पर भी यार इलेक्ट्रोडायनेमिक को देखो, इलेक्ट्रो का मतलब आवेश और डायनेमिक का मतलब मोशन। अगर आवेश चलता हुआ हो और चलते हुए आवेश पर हम लोग उसके अभिलक्षण के बारे में जाने, उसके गुण के बारे में जाने, उसके प्रभाव के बारे में जाने, तो Physics की वो शाखा क्या कहलाती है सर, वो शाखा कहलाती है हमारी इस क्या कहलाती है, गति वैद्युतिकी या फिर इलेक्ट्रोडायनेमिक। समझ में आया? अब सर हम लोग आवेश के बारे में पढ़ रहे हैं, किसके बारे में पढ़ रहे हैं, आवेश के बारे में पढ़ रहे हैं। तो आइए आवेश को जान तो लेते हैं, ये आवेश होता क्या है। बार बार सर उतनी देर से आप बोल रहे हो कि आवेश रुका हुआ हो या फिर चलता हो, रुका हुआ हो चलता हो, अरे बता तो दो ये आवेश होता क्या है। तो आ जाओ वो भी बताते हैं आवेश होता क्या है। तो what is charge, what is आवेश क्या होता है। आवेश पदार्थ का आंतरिक गुण है, आवेश पदार्थ का आंतरिक गुण है और यह गुण इलेक्ट्रॉन की कमी या अधिकता के कारण उत्पन्न होता है। अर्थात पिंड के आवेशित होने में प्रोटॉन का योगदान नहीं होता है। आवेश पिंड का वह गुण है जिसके कारण पिंड वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत बल तथा चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल का अनुभव करता है। सर पढ़ तो लिया, आप समझा भी दो। आइए समझाते हैं आवेश होता क्या है। आवेश को समझने से पहले आपको पदार्थ समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा? पदार्थ समझना पड़ेगा। तो यहां पर लिखते हैं हम लोग पदार्थ को इंग्लिश में बोलते हैं मैटर। क्या बोलते हैं? मैटर या फिर पदार्थ।
देखो पदार्थ सर क्या होता है, आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, कहां पे पढ़ा होगा? मैटर पढ़ा है। मैटर कि पदार्थ कोई पदार्थ वो होता है, दुनिया की जितनी भी चीजें हैं वो सब पदार्थ हैं, हाँ या ना? दुनिया की जितनी भी चीजें हैं सब पदार्थ हैं। और पदार्थ की डेफिनेशन क्या होती है? ऐसी चीज जिसमें द्रव्यमान होता है, मास होता है, या फिर वो जगह को घेरे, या फिर वो जगह को घेरे, वो चीज क्या कहलाती है? पदार्थ कहलाती है, मैटर कहलाती है, हाँ या ना? अगर मैं इस पेन से पूछूं, इस पेन पूछूं, ये पेन क्या है, ये मैटर है क्या? बिल्कुल सर मैटर है, इसके पास अपना खुद का द्रव्यमान है, इसके पास मास है, और ये देखो मेरे हाथ में मैंने इसमें रखा तो इतनी इसने जगह को घेर लिया। अगर इसने इतनी जगह को घेर लिया है मतलब ये पदार्थ है, हाँ या ना? क्या मैं पदार्थ हूं? बिल्कुल हूं। मैं मैटर हूं? बिल्कुल हूं। आप मैटर हो? बिल्कुल हो। ये स्क्रीन मैटर है? बिल्कुल है। जो भी चीज जिसके अंदर मास हो और वो जगह को घेरे, वो सारी चीज क्या कहलाती है? पदार्थ कहलाती है, मैटर कहलाती है। अब सर मैटर तो समझ गए, अगर आप मैटर समझ गए तो जरा मैटर को और क्या करें, विभाजित करें। मैटर के अब अंदर जाओ, कहां जाओ? मैटर के अंदर जाओ। आपने यह जरूर पढ़ा होगा कि पदार्थ की सबसे छोटी इकाई परमाणु होती है, होती ना? The smallest unit of matter is called atom. पदार्थ की सबसे जो छोटी इकाई होती है वो क्या होती है? एटम होती है। मतलब कई सारे एटम से मिलकर पदार्थ बना होता है। अगर मैं बोलूं मेरी बॉडी किससे मिलकर बनी है, तो मेरी बॉडी क्या है? मैटर है, पदार्थ है। तो छोटे छोटे परमाणु से मिलकर मेरी पूरी बॉडी की संरचना हुई है। ये बात सही है, मानते हो ना? क्लास नाइन्थ में पढ़ा है, बिल्कुल मानते हैं सर। अगर ये बात मानते हो तो आ जाओ, पहले कहां पे थे? पदार्थ पे थे, और पदार्थ के अंदर पदार्थ किससे मिलकर बना है? एटम से। तो एटम को ले आओ, किसको ले आओ? एटम को लो। अब इमेजिन करना स्टूडेंट्स, अब इमेजिन करना कि मेरे हाथ में क्या है? गोल गोल एटम है। क्या है? गोल गोल एटम है, एक ऑरेंज कलर का गोल गोल एटम है। आ जाओ इसको पढ़ते हैं एटम को, तो बनाते हैं यहां पर एटम को, और इसको पकड़े रहना। यह है हमारा एटम। ये क्या है? एटम, मतलब परमाणु। एटम है। अगर अगर ये परमाणु है तो आप एक चीज जाने, परमाणु के अंदर यहां पर क्या होता है? नाभिक होता है। क्या होता है? नाभिक होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियस। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियस। और इस नाभिक के अंदर होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, और इसके आसपास सर्कुलर ऑर्बिट में चक्कर लगा रहे होते हैं हमारे इलेक्ट्रॉन। कौन लगा रहे होते हैं? इलेक्ट्रॉन। तो कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे सर्कुलर ऑर्बिट में कई सारे इलेक्ट्रॉन ऐसे ऐसे घूम रहे हैं। कह दो हाँ या ना? बिल्कुल सर सही कह रहे हो आप, ऐसे इलेक्ट्रॉन घूमते हैं, घूमते हैं ना इलेक्ट्रॉन। तो ऐसे ऐसे कुछ इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। क्या इलेक्ट्रॉन के ऊपर कुछ ना कुछ चार्ज होता है? इलेक्ट्रॉन की वैल्यू होती है। कहोगे अरे वाह सर हमने तो पढ़ी है, कितनी होती है? इलेक्ट्रॉन इक्वल्स टू कितनी होती है? 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। ये इसके ऊपर क्या होता है? आवेश होता है, चार्ज होता है।
इसका मतलब आवेश सब में पाया जाता है, क्योंकि अगर दुनिया की हर एक चीज, दुनिया की हर एक चीज पदार्थ है तो वो पदार्थ किससे मिलकर बना होगा? वो एटम से मिलकर बना होगा। अगर एटम से मिलकर बना होगा तो उसके अंदर न्यूक्लियस होगा और न्यूक्लियस के आसपास, नाभिक के आसपास कई सारे इलेक्ट्रॉन घूम रहे होंगे, हाँ या ना? अगर कई सारे इलेक्ट्रॉन घूम रहे होंगे मतलब तो यहां पर क्या बोला गया है, इलेक्ट्रॉन की कमी या अधिकता के कारण ही क्या उत्पन्न होता है? आवेश उत्पन्न होता है, आवेशित होना उसका उत्पन्न होता है। समझ में आया? मतलब जहां पर इलेक्ट्रॉन होगा, जहां जहां पर इलेक्ट्रॉन होगा मतलब वहां पर आवेश होगा। तो कहीं ना कहीं आवेश को रिलेट कर रहे हैं हम लोग किससे? इलेक्ट्रॉन से रिलेट कर रहे हैं। अब आपने नॉर्मली अगर मैं आपसे पूछूं, अगर अभी तक आपको नहीं पता, इसका मतलब दुनिया की हर एक चीज में, अगर संसार पूरे ब्रह्मांड की हर एक चीज में आवेश है, हाँ या ना? बिल्कुल सर। लेकिन अगर आपसे पहले, इससे पहले पढ़ाने से पहले अगर मैं पूछता कि एक बात बताओ, आपने आवेश कहां देखा, तो सिर्फ आपने एक जगह आवेश देखा होगा, क्योंकि आप टेंथ क्लास में पढ़ के आए हो विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट। तो आपने देखा होगा कि I equals to sir Q upon T होता है, होता है ना, I equals to Q upon T। आपने सोच, आपने आपके अंदर आया होगा कि आवेश वही होता है जहां पर करंट फ्लो होता है, हाँ या ना? ज्यादातर आपने सोचा, अगर आपको पता है तो, तो बहुत बढ़िया, कमेंट सेक्शन में लिख दें। अगर आपको नहीं पता है तो आपने यही सोचा होगा बिल्कुल सर आवेश को हमने यहीं पर देखा है, जहां पर करंट होता है वहां पर आवेश होता है। तो इसका मतलब मेरे जैसे कोई भी मेटल का पीस है मेरे पास, हाँ उसमें आवेश होगा, बिल्कुल मेटल के पीस में करंट फ्लो हो जाएगा, आवेश होगा। मेरी साइड में आवेश होगा तो आप कहोगे सर इसमें करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि ये इंसुलेटर है, ये कुचालक है, तो इसमें आवेश फ्लो नहीं होगा, आ, मतलब आवेश नहीं होगा मतलब करंट फ्लो नहीं होगा, हाँ या ना? लेकिन ऐसा नहीं होता है। अभी प्रूफ करके दिखा दिया, दुनिया की हर एक चीज जो पदार्थ है उसमें आवेश होगा। समझ में आया? आवेश का होना स्टूडेंट्स, आवेश का होना किस पर डिपेंड करता है? आवेश का होना प्रोटॉन पर डिपेंड नहीं करता है। किस पर डिपेंड नहीं करता है? प्रोटॉन जो न्यूक्लियस के अंदर, नाभिक के अंदर प्रोटॉन होता है उस पर डिपेंड नहीं करता है। किसी पिंड है, मान लेते हैं ये जो पिंड है, आपने छोटे पे देखा होगा, बलून लो और अभी अगर, अगर आपके पास घर में बलून है तो बलून को ऐसे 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 रगड़ो और रगड़ने के बाद ऐसे दीवार में चिपका दो। जैसे ही चिपकाओगे तो वो चिपक जाएगा। क्यों चिपक जाता है? क्योंकि बलून हमारा आवेशित हो गया, चार्ज्ड हो गया। क्या हो गया? चार्ज्ड हो गया। अभी आगे पढ़ेंगे आवेश दो प्रकार के होते हैं। बलून हमारा कैसा हो गया? चार्ज्ड हो गया। आपने और एक्सपेरिमेंट किए होंगे, आपने स्केल ली होगी, स्केल को बालों में रगड़ा होगा और छोटे छोटे पेपर के पीस लिए होंगे, ऐसे करके चिपकाए होंगे, कहोगे जादू, जादू, देखो देखो जादू स्कूल में किया होगा, बेंच पे बैठ के, हाँ या ना, अभी भी करते हो, तो वो जादू नहीं होता है, वो क्या होता है? आवेशित, हमारी स्केल आवेशित हो जाती है। कैसे आवेशित हो जाती है? या तो उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है या फिर इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो जाती है। तो आवेश पदार्थ का आंतरिक गुण है और यह गुण इलेक्ट्रॉन की कमी या तो कमी से होता है या फिर अधिकता के कारण उत्पन्न होता है। समझ में आया? बहुत सारे एक्सपेरिमेंट बहुत सारे किए होंगे, बलून को ऐसे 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 रगड़ा होगा, दीवार में चिपका दिया है ना, और स्केल को ऐसे ऐसे किया चिपका दिया। ये सारे एक्सपेरिमेंट किससे रिलेट हैं? आवेश से रिलेट हैं। किससे रिलेट हैं? आवेश से। क्यों, क्या होता है? इलेक्ट्रॉन जो होते हैं एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होते हैं, तो एक में इलेक्ट्रॉन की कमी आ जाती है, एक में इलेक्ट्रॉन की अधिकता आ जाती है, मतलब एक पॉजिटिव हो जाता है, धनावेश हो जाता है, और एक ऋणावेश हो जाते हैं, और आपस में ये अट्रैक्ट करते हैं। सर धनावेश ऋणावेश क्या होता है, आइए वो भी जानते हैं। उससे जानने से पहले एक चीज पढ़ते हैं कि आवेश पिंड का वह गुण है जिसके कारण पिंड वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत बल तथा चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल अनुभव करता है। अगर कोई आवेश वैद्युत क्षेत्र में रखा है तो अपने ऊपर वो वैद्युत बल को अनुभव करेगा, अगर कोई आवेश चुंबकीय क्षेत्र में रखा है तो अपने ऊपर चुंबकीय बल को अनुभव करेगा। स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, जो आपने देखा होगा बालों में बलून को रब किया, ऐसे ऐसे रगड़ा और रगड़ने के बाद दीवार में ऐसे चिपका दिया तो बलून क्या हो गया? चिपक गया। सर क्यों चिपक गया? वो इसलिए क्योंकि आवेश दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के आवेश होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक तो पॉजिटिव और दूसरा निगेटिव। पॉजिटिव वाले को कहते हैं धनावेश और निगेटिव वाले को कहते हैं ऋणावेश। धनावेश ऋणावेश कैसे? जैसे आपने मैग्नेट देखी है, हाँ या ना? अरे सर बिल्कुल देखिए, चुंबक देखिए, चुंबक के दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल होता है ना। इधर की तरफ ऐसे करके अगर मैं मैग्नेट बना दूं तो इधर होता है नॉर्थ पोल और इधर होता है साउथ पोल। अगर हम आपसे पूछें दो पोल होते हैं, ऐसे ही आवेश के भी दो पोल होते हैं, दो टाइप होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है निगेटिव। अब एक बात बताना, अगर पॉजिटिव निगेटिव है, अगर दो पोल हैं, तो क्या इसके बीच में बल नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा। कौन कौन से दो बल? या तो आकर्षण बल लगेगा या फिर प्रतिकर्षण बल लगेगा। जैसे मैग्नेट में अगर नॉर्थ नॉर्थ पोल को, ये भी नॉर्थ ये भी नॉर्थ, नॉर्थ नॉर्थ पोल को पास पास लाएं तो क्या होगा? फोर्स ऑफ रिपल्सन लगेगा, प्रतिकर्षण बल लगेगा। जितना मैं पास लाऊंगा ये एक दूसरे को दूर फेंक देंगे। अब यहीं पर अगर ये नॉर्थ है, ये साउथ है और पास पास जैसे इतनी दूर थे मुझे फोर्स नहीं फील हो रहा, जैसे ही पास लाए एकदम से ये चिपक गए। क्यों? क्योंकि ये अपोजिट थे, विपरीत थे, तो इसके बीच में इनके लगा कौन सा फोर्स लगा? आकर्षण बल लगा। ऐसे ही आवेश दो तरीके के होते हैं। अगर हम लोग पॉजिटिव पॉजिटिव आवेश को लें, किसको किसको लें? पॉजिटिव पॉजिटिव आवेश को लें, तो इनके बीच में जो बल लगेगा वो कैसा लगेगा बेटा? प्रतिकर्षण बल लगेगा। कैसा लगेगा? प्रतिकर्षण बल लगेगा। यहीं पर अगर निगेटिव निगेटिव आवेश को लें तो बल कैसा लगेगा?
हाँ, तब भी बल कैसा लगेगा? प्रतिकर्षण बल लगेगा, क्योंकि सिमिलर हमेशा याद रखना, जो समान प्रकृति के होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, कभी आकर्षित नहीं करते। और यहीं पर अगर पॉजिटिव निगेटिव है तो क्या होगा स्टूडेंट्स? वो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। स्टूडेंट्स, आवेश के बारे में बहुत सारे इसके मूल गुण हैं। क्या है मूल गुण है कि आवेश मास, मास के साथ आता है, अगर एक आवेश एक जगह से दूसरी जगह आ रहा है तो उसका मास भी चेंज होगा। बहुत सारी चीजें हैं आवेश के बारे में पढ़ने के लिए, वो सब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, जिसका हम लोग नाम देंगे आवेश के मूल गुण। क्या नाम देंगे? आवेश के मूल गुण। तो आज की क्लास अगर आपको अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक करें और सारे दोस्तों के पास शेयर कर दें, बता दें कि magnet brains हिंदी पर class 12th स्टार्ट हो गया और आप class 12 की चिंता आपको नहीं करनी है, क्योंकि हम लोग यहां पर physics पढ़ेंगे एक्सपेरिमेंटल वे से और रिलेट करेंगे ज्यादातर हर एक टॉपिक डेली लाइफ से। तो ऐसे ही physics से प्यार करते रहिए और मेक श्योर physics से प्यार तो मैं करवा दूंगा, आपका अंकित सर physics से प्यार करवा देगा, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं स्टूडेंट्स, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप विजिट कर सकते हैं magnet brains के यूट्यूब चैनल पर, एप्लीकेशन पर एंड वेबसाइट पर। Students, magnet brains Hindi medium आपको प्रोवाइड कराता है ये सारे टॉप कोर्सेज, जैसे CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course and spoken English, वो भी हाई क्वालिटी एजुकेशन में। स्टूडेंट्स, आप ई नोट्स एंड ई बुक्स के साथ भी जा सकते हैं, जिनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी रखी है। स्टूडेंट्स, magnet brains के और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप यहां पर भी हम लोगों को फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।